समस्कार दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में दोस्तों यदि आपका एकाउंट साइवर सेल के दुवारा होल्ड कर दिया जाता है या फ्रीज कर दिया जाता है तो आपका एकाउंट अन्फ्रीज कैसे होगा अन्होल्ड कैसे होगा क्या आपको ब्रांच में जाने से आ आपका account unfreeze हो जाएगा या unhold हो जाएगा या नहीं पूरा डीटेल इस वीडियो में बात करेंगे कि आखिर unfreeze करवाने के लिए आपको कहां जाना पड़ेगा और क्या process करना होगा वीडियो में आखरी तक बने रहिए यदि आप अपना account से कुछ suspicious activity करते हैं या फिर illegal amount आपके bank account में credit होते हैं और यदि उस पे cyber sale का नजर पड़ता है तो instant आपका account freeze कर दिया जाता है और freeze करने के बाद cyber sale उस पे जाज करना सुरू कर देती है कि आखिर जो suspicious activity हो रहा है वो कैसे हो रहा है क्यों हो रहा है उस पे जाज सुरू कर देती है यदि आप इसमें दोसी रहते हैं तो आपके उपर legal action भी लिया जा सकता है और यदि आपके द्वारा वो fraud या illegal activity नहीं कि किया जाता है तो आपका account जो है वो unfreeze कर दिया जाता है दोस्तों आप अपने account को unfreeze करवाने के लिए अपना branch जाते हैं तो वहां कोई आपको help नहीं मिलेगा branch manager के दवारा कोई भी help नहीं किया जाएगा वो साफ बोलेंगे कि यह मेरे under में नहीं है क्योंकि जब cyber sale के दव आने पर ही branch manager आपका account unfreeze कर पाएंगे तो दोस्तों यदि आपका account freeze हुआ है तो आपको कुछ नहीं करना है यदि ज़्यादा जरूरी है तो आप cyber sale को mail कर सकते हैं कि आपके साथ ऐसा हुआ है इससे होगा कि जो भी जांच चल रहा है उसमें तेजी लाया जाएगा और आप आपका account जल्द ही unfreeze कर दिया जाएगा वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को like कर दिजे चैनल पर पहली बार आए है तो subscribe करके विल आइकन प्रेस कर लिजे थैंक्यू